दोस्तों कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब ठीक ही होंगे। आज की इस video में हम बात करेंगे लहसुन खाने के क्या क्या आपको चमत्कारी फायदे दिखेंगे। लहसुन खाने से क्या आपकी बॉडी में ऐसा होगा कि आपको जो है कुछ ही दिनों में काफी चेंजेस आपके शरीर में आ जाएंगे। क्या होता है लहसुन खाने से, किस तरीके से खाना चाहिए लहसुन को, और लहसुन के अंदर ऐसे क्या पोषक तत्व होते हैं, लहसुन को खाने के क्या क्या और फायदे होते हैं, सही तरीका क्या होता है खाने का, सारे के सारे सवालों के जवाब आज की इस video में आपको मिल जाएंगे। आखिर तक video को देखना है, एक एक चीज अच्छे से समझना है। इससे पहले भी काफी सारी video आपने हो सकता है देखी हो, इस video में जो आप पूरा समझ कर जाएंगे। तो लहसुन जो है हर घर में मिलने वाली एक चीज है, हर घर में आसानी से उपलब्ध रहता है। जो इसका जो काम है ज्यादातर सब्जियों में, खानों वगैरह में, खाने बनाने में टेस्ट को बढ़ाता है। लेकिन कुछ और इसके फायदे भी होते हैं दोस्तों, जो कि आप में से काफी लोगों को नहीं पता होंगे। उससे पहले हम जानते हैं कि लहसुन के अंदर ऐसा क्या होता है। इसके अंदर एलिसिन नाम का एक केमिकल होता है जो कि बहुत ही कारगर होता है। इसके अलावा इसमें होता है कार्ब्स होते हैं, कार्बोहाइड्रेट होते हैं, फैट होता है जो कि गुड फैट होता है, विटामिन ए होता है, विटामिन बी होता है, विटामिन सी होता है। इसके अलावा आयरन होता है, कैल्शियम होता है, सल्फ्यूरिक एसिड होता है और पोटेशियम भी इसमें होता है। कितने सारे इसमें दोस्तों पोषक तत्व होते हैं, बहुत सारे होते हैं। अब जो है फायदे की बात करते हैं इसके, किसको किन किन इस्तेमालों के लिए लिया जा सकता है। तो इसको जो है खास करके पुरुषों के लिए लिया जाता है। जैसे पुरुषों में उनकी प्राइवेट लाइफ से जुड़ी किसी भी प्रकार की समस्या है तो उसको ठीक करने के इस्तेमाल में लहसुन लाया जाता है। पुरुषों में टेस्टोस्टेरोन की कमी है, जिसकी वजह से उनके जो बॉडी अच्छी नहीं दिखती, मतलब एकदम से उनको बुढ़ापा सा लगता है अपने शरीर में कि बुढ़ापा आ गया है टाइम से पहले, तो उम्र ज्यादा उनकी बढ़ती हुई दिखाई दे रही है, तो उन लोगों को भी ठीक करने का ये काम करता है। स्पर्म काउंट किसी के कम हो रहे हैं, मतलब शुक्राणु कम हो रहे हैं स्पर्म में, जैसे कि जो पुरुष चाहते हैं कि मैं पिता नहीं बन पा रहा, और जब वो अपना टेस्ट कराते हैं स्पर्म काउंट का तो उनके स्पर्म काउंट कम रहते हैं, तो उसको ठीक करने के इस्तेमाल में भी ये लहसुन लाया जाता है। शादीशुदा पुरुषों में के लिए ये एक अमृत का काम करता है दोस्तों। शादीशुदा पुरुष इसको जरूर खाएं। इम्यूनिटी को बढ़ाता है, मतलब जो आपकी बॉडी को, शरीर को बार बार कोई बीमारी घेर लेती है, आपके शरीर को बुखार लगा रहता है, खांसी जुकाम लगी रहती है हमेशा, तो उन लोगों को लहसुन लेना चाहिए, क्योंकि लहसुन जो है इम्यून सिस्टम को बढ़ा देता है। इम्यून सिस्टम जो है कोई भी बाहर से हमारी बॉडी में बीमारी आती है तो उससे एक तरीके से लड़ने का काम करती है।
मूड को अच्छा बनाता है ये, थकान कमजोरी को दूर करता है, एनर्जी देता है, शरीर में ताकत देता है। ये इतने सारे फायदे होते हैं दोस्तों। क्या बात है दोस्तों, इसी बात पर चैनल को सब्सक्राइब कर दें। कितने सारे फायदे होते हैं इसके। अब बात करते हैं कि इसको लेने का सही तरीका क्या होता है जिससे कि आपको और भी अच्छा रिजल्ट मिले इसका। यहाँ तक अगर आप बने हुए हैं तो यहाँ से और ध्यान लगाकर सुने video को और अच्छे से सुने। इसकी जो है क्या करना है आपको, 2 से 3 कलियां इसकी ले लें। 2 से 3 कलियां लेने के बाद में या तो आप सुबह सुबह खाली पेट इसको चबाकर खा सकते हैं। अगर आपको चबाकर नहीं खाया जा सकता, आपको टेस्ट अजीब लग रहा है, तो इसको छोटे छोटे पीसेस में तोड़कर एक चम्मच में रख लें, उसमें एक चम्मच शहद ले लें, उसमें मिक्स करके भी उसके साथ में आप इसको ले सकते हैं। इस ऐसे अगर आप लेते हैं तो आपको 15 से 20 दिन में अच्छे बेनिफिट्स देखने को मिलेंगे, असर देखने को मिल जाएगा। मगर आप इसको जो थोड़ा लॉन्ग टाइम तक लेंगे तो बहुत ही बेनिफिट्स आपको मिलेंगे। में भी ये काफी मददगार होता है। मतलब किसी का कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है, खून के अंदर चर्बी बढ़ जाती है, उसको भी ठीक करने का ये काम करता है लहसुन। तो दिल से जुड़ी बीमारियों में भी इसको लेना होता है, लिया जाता है। किसी का बीपी वगैरह बढ़ रहा होता है तब भी इसको देते हैं। अब कुछ चीजों का इसमें ध्यान रखें आप कि इसको अगर आप ले रहे हैं, तली हुई चीजों का सेवन कम करें, एक्सरसाइज करें डेली, अच्छे ड्राई फ्रूट खाएं, अच्छी डाइट खाएं। इस तरीके से अगर आपको लेते हैं जैसे हमने अभी आपको बताया तो गारंटी है कि आपको रिजल्ट मिलेंगे ही मिलेंगे। तो दोस्तों कैसी लगी आपको जानकारी? काफी अच्छे से हमने आपको समझाया। अगर आपको समझ आया तो चैनल को सब्सक्राइब करना, भैया कर दें सब्सक्राइब। क्या देख रहे हैं, कर दें सब्सक्राइब। क्या करना है कि आपको रेड वाले बटन पे क्लिक करना है और बेल आइकन को भी ऑन कर देना है, जिससे कि हम अगली video जब डालेंगे तो सबसे पहले आपको मिलेगी। चलिए दोस्तों, मिलेंगे हम ऐसे ही एक इंफॉर्मेशन video के साथ किसी अगली video में।